जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में, ठीक है। तो दोस्तों आज की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, सभी लोग लाइव आ जाएंगे, फटाफट से वीडियो को लाइक करना है और वीडियो को शेयर जरूर कर देना है, ठीक है। और जिन भी साथियों ने दोस्तों अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो प्लीज ऐप डाउनलोड कर लें फटाक से। सेल्फ स्टडी क्लासेस आपको सर्च करना है प्ले स्टोर में, है ना, और वहां पर आपको दोस्तों इस ऐप को ज्वाइन हो जाना है, इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। दोस्तों एलटी ग्रेड एग्जाम हो या फिर पीजीटी टीजीटी एग्जाम हो, यूके एलटी हो, है ना, या फिर दोस्तों ऐसा एग्जाम हो जिसमें हिंदी साहित्य पूछा जाता है, नेट एग्जाम हो, इसके लिए हिंदी साहित्य का स्पेशल कोर्स लॉन्च हो चुका है। तो अगर आप हिंदी साहित्य से संबंधित हैं, हिंदी साहित्य पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आज ही इस कोर्स, इस ऐप को डाउनलोड करें और इस कोर्स को परचेस कर लें। क्योंकि दोस्तों ये जो कोर्स है आपका सबसे कम रेट यानी कि अभी बारह सौ रुपये में आपको उपलब्ध है, है ना। कब तक है ये? तीस अप्रैल तक, तीस दिसंबर तक ये उपलब्ध है, ठीक है। तो सबसे पहले तो वीडियो को आपको लाइक करना है और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं दोस्तों हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। हिंदी साहित्य के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो सभी लोग तैयार हैं और तैयार हैं तो जल्दी से पहले प्रश्न का उत्तर आपको बताना है। और जिन भी साथियों ने दोस्तों अभी तक डाउनलोड नहीं किया है self study classes app play store से, वो self study classes app play store से सबसे पहले तो वो डाउनलोड कर लें, ठीक है। और जैसे ही आप डाउनलोड कर लेते हो दोस्तों तो आपको कोर्स अगर परचेस करना है तो आप कोर्स परचेस जरूर करेंगे, ठीक है। तो आपका आज का पहला प्रश्न है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? आपने आर्य भाषाएं पढ़ी होंगी, है ना, तो ये कितनी आर्य भाषाएं होती हैं जल्दी से बताएं। भारतीय आर्य भाषाओं के विकास के कितने चरण होते हैं? आर्य भाषाओं के विकास के बताना है कितने चरण होते हैं, ये आप लोग बताएंगे। प्राचीन आर्य भाषा, मध्य आर्य भाषा, मध्यकालीन आर्य भाषा और दोस्तों और कौन सी एक आधुनिक आर्य भाषा जो होती हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना है। कितने चरण होते हैं? दो होते हैं, तीन होते हैं, सभी लोग बताएंगे कितने चरण इसके होते हैं। प्राचीन आर्य भाषा, माध्यमिक आर्य भाषा, मध्यकालीन आर्य भाषा और दोस्तों जो होती है आधुनिक आर्य भाषा, ठीक है। तो इसका उत्तर आपका क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर वी, वी नंबर यानी कि तीन, ठीक है, तीन नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, वेरी गुड आंसर, तीन नंबर आप लोगों का बिल्कुल सही है। अब दोस्तों आपको बताना है कि निम्न में से किस विद्वान ने प्राकृत को मीठी तथा संस्कृत को कठोर कहा है। जल्दी से आंसर आना चाहिए सभी लोग। राजशेखर ने कहा है, राजशेखर ने कहा है, किसने कहा है? जल्दी से कमेंट में लिखो फटाफट से।
उत्तर क्या सही होगा? यहाँ पर आपको चयन करना है कि किस विद्वान ने, किस विद्वान ने प्राकृत को मीठी तथा संस्कृत को संस्कृत को कठोर कहा है। राजशेखर ने, भरत मुनि ने, बामन ने या फिर स्वयंभू ने? तो किसने कहा है? सभी लोगों का आंसर आना चाहिए। बढ़िया प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? राजशेखर। राजशेखर ने दोस्तों प्राकृत को मीठी कह दिया और संस्कृत को इन्होंने कठोर कहा है है ना? किसने कहा है? राजशेखर ने। और ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, जो बहुत सारे लोगों ने, पूनम जी, अंजलि जी, किरण जी, सभी लोगों ने, चिंपा जी वेरी गुड है ना? ओपी जी भी आ गए हैं यहाँ पर। और यहाँ पर दोस्तों अपभ्रंश में राम काव्य, अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि कौन है? बहुत बढ़िया प्रश्न है। अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि कौन माने जाते हैं? अपभ्रंश में देखते हैं दोस्तों, है ना? अपभ्रंश हम पढ़ते हैं तो उत्तर क्या हो जाएगा? जल्दी से बताना, बिल्कुल फास्ट रिवीजन है। और अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि कौन माने जाते हैं? स्वयंभू, देवसेन, रामसिंह या फिर पुष्पदंत, कौन माने जाते हैं? आपके पास है पाँच प्रश्न, है ना? पाँच पाँच सेकंड आपको दिए जाएँगे। और अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि बिल्कुल सही आंसर आया है, कौन है? स्वयंभू। कौन है? स्वयंभू, यानी कि आपका जो एक नंबर है, वेरी गुड आंसर, बहुत बढ़िया। अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि माने जाते हैं, स्वयंभू माने जाते हैं। ओपीजी वेरी गुड, है ना? सभी लोग आ चुके हैं तो फटाफट से एक बार लाइक कर देंगे। हिंदी में साहित्य का इतिहास सबसे पहले किसने लिखा? आपको पता होगा दोस्तों, जब हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन के हम स्रोत पढ़ते हैं या हिंदी साहित्य के लेखन ग्रंथ पढ़ते हैं, हिंदी साहित्य के ऐतिहासिक ग्रंथ पढ़ते हैं, तो सबसे पहले जो नाम लिया जाता है अठारह में, अठारह में एक ग्रंथ का प्रकाशित हुआ, उस ग्रंथ का नाम था दोस्तों, क्या नाम था? इस्तिबार दा लेतुतुर हिंदुस्तानी, है ना? उस ग्रंथ का नाम क्या था? इस्तिबार द ला रेत्युतुर एंदुई हिंदुस्तानी। इसके दो भाग प्रकाशित हुए, एक अठारह और दूसरा भाग प्रकाशित हुआ था अठारह में। ये दो भाग प्रकाशित हुए इसके। और दोस्तों ये था कौन सा? गारसा दत्तासी का ग्रंथ था, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है? डी नंबर जिन्होंने बताया उनका answer very good very good, है ना? ये याद रख लेना, Hindi sorry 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 यहां पर क्वेश्चन को पढ़ना है दोस्तों, यहां पर क्वेश्चन में यही कंफ्यूजन होता है, हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास, ये गारसा दत्तासी नहीं दोस्तों, ये तो फ्रेंच भाषा में था, यहां पर कंफ्यूज नहीं होना, है ना? हम भी यहां पर प्रश्न को अच्छे से नहीं देखा है। और ये गारसा दत्तासी का तो इस्तेमार दा लेतु तो हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास है। लेकिन अगर ऐसा पूछा जाए कि हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास, तब आपका उत्तर होता है Shiv Singh Sengar. Shiv Singh Sengar very good answer, यानी बी आपका यहाँ पर सही होगा, बी नंबर, ठीक है, बी बिल्कुल सही है। स्वाति जी, हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास शिव सिंह सेंगर का, शिव सिंह सरोज है, जो कि अठारह सौ तिरासी, अठारह सौ तिरासी में प्रकाशित हुआ था, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है, बी नंबर बिल्कुल सही है। अब ऐसे ही अपन को ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आना है, जैसे अपन ने देखा कि ये तो बन रहा है अपन से और गारदा गारसा तासी लगा के आ गए, है ना, तो इस प्रकार से अपन को क्या नहीं होना है। जगन्नाथ मेहर जी बिल्कुल, मैं खुद कंफ्यूज हैं, बिल्कुल कंफ्यूज हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो शिव से सेंगर आपका बिल्कुल सही है। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास बताना है, पांच का आंसर बताना है, लैंग्वेज बढ़िया है। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसने लिखा, प्रश्न क्रमांक पांच, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास बताना है। राज रामकुमार वर्मा, रामचंद्र शुक्ल, सुमन राजे या फिर बच्चन सिंह। आधे इतिहास की बात आती है तो आधा इतिहास मैंने कई बार आपको बताया है। प्रश्न क्रमांक पांच, और पांच का आंसर क्या हो जाता है, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसने लिखा, ये चीज आपको बतानी है। प्रश्न क्रमांक पांच का आंसर, और पांच का मैंने आपको कई बार बताया है कि जो सुमन होता है, जो पुष्प होता है, वो किसी को आधा नहीं दिया जाता, आधा है ना, तो आधा नहीं दिया जाता क्या, सुमन, तो उत्तर भी हो जाएगा सुमन राजे, यानी कि सी नंबर बिल्कुल सही है, ठीक है, सी आपने बताया है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, रीति काल को अंधकार काल किसने कहा है। रीति काल को दोस्तों आपने पढ़ा कि 1700 से लेकर के 1900 का जो काल माना जाता है, ये रीति काल माना जाता है, रीति काल का समय माना जाता है, ठीक है, ये तो आप लोगों को पता है। और रीति काल की अगर बात करें तो श्रृंगार काल, श्रृंगार काल किसने कहा, श्रृंगार काल कहा विश्वनाथ प्रसाद ने, विश्वनाथ प्रसाद ने। अलंकृत काल इसने, इसे किसने कहा, तो अलंकृत काल जो कहने वाले विद्वान हैं वो कौन है, मिश्र बंधु। लेकिन अगर अंधकार काल की बात आती है तो अंधकार काल जो कहा है किसने कहा है, अगर आपके पास लोचन ना हो, आपके पास लोचन ना हो तो सारा जग आपको अंधकार लगेगा, अंधकार। तो लोचन यानी कि त्रिलोचन, त्रिलोचन यानी कि बी नंबर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर, सभी लोगों ने त्रिलोचन ही लगाया है और आंसर भी आपका सही है। हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास के लेखक कौन है, प्रश्न क्रमांक सात। ये फटाफट से रिवीजन आप लोगों को करना है, मास्टर कैडर वालों का 27-28 तारीख को पेपर है दोस्तों, है ना, और हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास बताना है सभी लोग, है ना, विश्व के लोग, भारत के ही नहीं, आप लोग नहीं, विश्व के लोग चाहते हैं कि संक्षिप्त में पढ़ा दो, काय में पढ़ा दो, संक्षिप्त में पढ़ा दो। कहां के लोग चाहते हैं चिंपा जी, चाहते हैं कि सर संक्षिप्त में पढ़ा दो, विश्व के लोग चाहते हैं, विश्व के लोग चाहते हैं संक्षिप्त में पढ़ा दो, तो हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास ग्रंथ विश्वनाथ त्रिपाठी का होगा कि रामचंद्र शुक्ल का? अनिता जी, ये संक्षिप्त इतिहास ये विश्वनाथ त्रिपाठी का है। किसका है? विश्वनाथ त्रिपाठी, यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। वेरी गुड आंसर, ये नंबर बिल्कुल सही टिक किया है। नेक्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से आपको उड़ाना है। कौन सा, कौन से नंबर का ऑप्शन आपका लॉक कर दिया जाए, कौन सा उड़ाएगा? हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम क्या है? दोस्तों मैंने कई बार आपको बताया है कि जो दुलाई वाली है, दुलाई वाली एक कहानी है, है ना, 1907 की, 1907 की एक कहानी मानी जाती है दुलाई वाली, है ना। दुलाई वाली महिला को साथ में लेकर आना अपन ने पढ़ा था ना। और राय कृष्णदास ने, राय कृष्णदास ने दोस्तों इस दुलाई वाली को, इस दुलाई वाली को हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी मानी। किसने? राय कृष्णदास ने। राय कृष्णदास ने दुलाई वाली, दुलाई वाली जो दोस्तों ये कहानी है बंग महिला की, है ना, और इस कहानी को राय कृष्णदास ने हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी माना। और हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम क्या है, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो आप क्या बताओगे? क्या बताओगे? प्रश्न क्रमांक आठ में आपको लगाना है बंग महिला, या इनका वास्तविक नाम क्या है? राजेंद्र बाला घोष। क्या नाम है इनका? राजेंद्र बाला घोष इनका वास्तविक नाम होता है। और ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र सूरदास है? जल्दी से बताओ। प्रश्न क्रमांक नौ में प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र सूरदास है? उपन्यास आपने प्रेमचंद जी के पढ़े हैं, सेवा, सदन, कर्म भूमि, गबन, गोदान, है ना, ये सारे उपन्यास आपने पढ़ लिए प्रेमचंद जी के। अब प्रेमचंद जी का बोले सर मंगल सूत्र तो अधूरा रह गया, ठीक है कोई बात नहीं, रह जाने दो, ये मंगल सूत्र भी पूरा हो जाएगा, है ना। अब यहां पर प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र सूरदास है, प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र सूरदास है, ये भी आपको बतानी है और उत्तर भी हो जाएगा इसका। क्या हो जाएगा? बोले सर कर्म भूमि, रंगभूमि, सॉरी रंगभूमि आपका ए नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। रंगभूमि का पात्र है सूरदास, ये आपने बिल्कुल सही टिक किया है ए नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सी रचना अवधि में नहीं है? अवधि भाषा आपने पढ़ी है दोस्तों। अब छत्तीसगढ़ी अपन पढ़ते हैं पूर्वी हिंदी, पूर्वी हिंदी में का, क्या पढ़ते हैं? अब छत्तीसगढ़ी। और जिन साथियों ने अभी तक दोस्तों ऐप डाउनलोड नहीं किया है, self study classes, self study classes app download नहीं किया है, वो ऐप डाउनलोड करें। और एलटी ग्रेड की, एलटी ग्रेड की वैकेंसी भी आने वाली है, है ना, एलटी वालों की। और दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस अगर ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो इस ऐप को जल्द ही डाउनलोड कर लेना।
और आज ही इस कोर्स को, हिंदी साहित्य के कोर्स को परचेस कर लेना, है ना, क्योंकि दोस्तों ये आपका तीस तीस दिसंबर तक आपको इसको परचेस करना है, है ना। और 30 दिसंबर तक विशेष ऑफर यानी कि बारह सौ रुपए में ही आपको ये कोर्स मिलेगा, पूरा कंप्लीट कोर्स हिंदी साहित्य का शुरुआत से लेकर के, है ना। कौन सी रचना अवधि में नहीं है? बोले सर रामचरित मानस है, वैराग्य संदीपनी है, पद्मावत भी है। कौन सी नहीं है? विनय पत्रिका। वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों ने। सिद्धों ने किस भाषा शैली में रचनाएं की हैं? सिद्धों ने किस भाषा शैली में रचनाएं की हैं? प्रश्न क्रमांक 11 और 11 का आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? सिद्धों की संख्या कितनी बताई गई है? नाथों की संख्या 9 बताई गई है। सिद्धों की संख्या आपको बताना है, सिद्धों की संख्या क्या बताई गई है? जल्दी से बताओ, सिद्धों की संख्या क्या बताई गई? सभी लोग बताएंगे, उत्तर क्या हो जाएगा? जल्दी से बताओ, सिद्धों की संख्या क्या बताई गई है? सिद्धों की, सिद्धों की संख्या सभी लोग बताएंगे क्या बताई गई सिद्धों की, और सिद्धों की संख्या भी बतानी है। और यहां पर चार विकल्प हैं, संधा, है ना, संध्या, संध्या या फिर संध। तो यहां पर आपने जो उत्तर लगाया है दोस्तों, अगर इस प्रकार से संधा आता है तो आपको लगाना है ए नंबर, ए नंबर लगाना है, है ना। और किसी किसी विद्वान ने संध्या भी माना है, संध्या भी माना है, लेकिन पहली प्रायोरिटी संध्या यानी कि ए नंबर आपका सही होगा यहां पर, ठीक है। ए नंबर संध्या भाषा शैली, बिल्कुल सही, वेरी गुड। सिद्धों की संख्या चौरासी, नाथों की संख्या नौ मानी जाती है। और फिर अगला क्वेश्चन आपसे आता है, आपसे पूछा जाता है कि डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधि काल का समय क्या माना है? संधि काल का समय क्या माना है डॉक्टर रामकुमार वर्मा? दोस्तों रामकुमार वर्मा ने जो है संधि काल और संधि काल के बाद चारण काल, है ना, ये दो नाम इन्होंने दिया था। आपसे पूछा जाता है कि संधि काल का समय क्या माना है, कहीं कहीं पूछा जाता है कि आदि काल को चारण काल नाम किसने दिया, ऐसा भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तब आपको यहां पर क्या करना है, यहां पर आपको उत्तर बताना है प्रश्न क्रमांक 12 में, और आपने बिल्कुल सही चयन किया है। क्या किया है कि सर 750 से लेकर के 750 से लेकर के 1000, संवत 750 से लेकर के 1000 का जो काल था ये संधि काल था, संधि काल था जो रामकुमार वर्मा ने माना है, और एक नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। Very good answer Chandan ji, Bhavna ji. अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को जयकाल किसने कहा? हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को जयकाल किसने कहा? रमाशंकर शुक्ल रसाल या फिर, या फिर दोस्तों महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर मोहन अवस्थी या फिर ग्रियर्सन ने। जयकाल किसने किया, जयकाल किसने नाम दिया, ये बतानी आपको। तेरह का आंसर, तेरह।
जगदीश जी, चंद्र जी, जल्दी से बताओ, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को यानी कि प्रथम काल को जयकाल नाम किसने दिया? जयकाल नाम आपको बताना है, किसने नाम दिया है जयकाल? जल्दी से आपको कमेंट में लिखना है और उत्तर आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा रमाशंकर शुक्ल रसाल ने। रमाशंकर शुक्ल रसाल ने इसे जयकाल नाम दिया है, यानी कि आपका जो उत्तर है वो उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर रमाशंकर शुक्ल रसाल, है ना। ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। फिर बढ़ जाते हैं आगे, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहां पर आ जाते हैं घुटन। घुटन, ये घुटन का संबंध किस विधा से है? घुटन का संबंध किस विधा से है? आत्मकथा से, रेखा चित्र कहानी या फिर उपन्यास से? घुटन रचना का संबंध किस विधा से है? प्रश्न क्रमांक चौदह, बहुत ही बढ़िया प्रश्न, आनंददायक सरल प्रश्न है ना, सबसे बनेगा, ठीक है, सबसे बनेगा। तो घुटन रचना का संबंध किस विधा से है ये हमें बताना है। रश्मि जी, एस किरण, सुमन जी, आदेश जी, सभी लोग आंसर बताएंगे। और जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तों डाउनलोड नहीं किया है, डाउनलोड नहीं किया है, ठीक है, इसको याद रखेंगे, घुटन रचना का संबंध किस विधा से है, तो आपने बिल्कुल सही चयन किया है कि सर जो घुटन है, घुटन ये आत्मकथा है। क्या है? आत्मकथा है। ये ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये नंबर जिन्होंने बताया है उनने अपना आकलन करके बताया, अपना आकलन किया है, यानी ये आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। गर्दिश के दिन, गर्दिश के दिन आत्मकथा के लेखक कौन हैं? कमलेश्वर, जानकी देवी बजाज, बनारसी दास जैन या फिर राहुल सांकृत्यायन। गर्दिश के दिन आत्मकथा के लेखक कौन है? प्रश्न क्रमांक पंद्रह, पंद्रह में आपको चयन करना है, पंद्रह में सभी लोग चयन करेंगे, ठीक है। उत्तर क्या हो जाएगा? गर्दिश के दिन आत्मकथा के लेखक अंकित जी, पुष्पेंद्र जी, सभी का आंसर आनी चाहिए। संतोष सोनकर जी, गर्दिश के दिन आत्मकथा ये किसकी है, ठीक है। पेड क्लास आपको ऐप डाउनलोड करना है, सुलेखा यादव जी, है ना। गर्दिश के दिन आत्मकथा के जो लेखक माने जाते हैं वो कमलेश्वर या फिर बनारसी दास जैन। आपने बिल्कुल सही चयन किया है। बोले सर गर्दिश के दिन है कमलेश्वर के, कमलेश्वर यानी ए नंबर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर। ए नंबर जिन्होंने बताया है गर्दिश के दिन कमलेश्वर का आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? पुष्टि मार्ग, कई बार अपन ने देखा है दोस्तों कि पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, है ना। अभी एक क्वेश्चन दिया था पुष्टि मार्ग का, जब अपना टेस्ट हो रहा था तो बहुत सारे लोगों ने सूरदास लगा दिया था। क्यों? क्यों लगाया था? सूरदास नहीं लगाना भाई साहब। ये पुष्टि, अगर आपकी कोई पुष्टि नहीं होती, है ना, अगर आपकी पुष्टि नहीं होती, कोई भी चीज है अगर कोई पुष्टि नहीं करता तो आप कैसे करवाते हो? बोले सर हम तो बल से करवा लेते हैं। कैसे करवा लेते हैं? बल से पुष्टि, हमें पुष्टि करवाना है बल से, बल से पुष्टि करवाना। तो पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक भी कौन होंगे? वल्लभाचार्य। बल से पुष्टि करवाना तो वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक हो जाएंगे, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, हिंदी के किस साहित्यकार को सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? दोस्तों ये चीज तो आपको पता है। क्या चीज पता है? ये चीज पता है कि मात्र चार रचनाओं के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। उसके बाद, उसके बाद ये संपूर्ण साहित्य में पुरस्कार दिया जाने लगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार, है ना। तो आपको बताना है कि किस साहित्यकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, ये भी आपको बताना है। जल्दी से बताएंगे। अभी पेड पेड कोर्स की फीस मात्र 1200 है, 30 दिसंबर तक आपके लिए एक खरीदना है, परचेस करना है। ऐप डाउनलोड कर लो फटाफट से। और दोस्तों हिंदी के किस साहित्यकार को सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो आपने बिल्कुल सही बताया कि सर प्रकृति के सुकुमार कवि, प्रकृति के चितेरे कवि सुमित्रा नंदन पंत को, सुमित्रा नंदन पंत को दोस्तों क्या माना है? सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा के लिए, इनकी रचना चिदम्बरा के लिए दोस्तों इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। कब मिला था? 1968 में सबसे पहले इन्हें मिला था, ठीक है। 1968 के बाद 1972 में किसे मिला था? 1972 के बाद 1978 में किसे मिला था? और 1978 के बाद 1982 में किसे मिला था? जल्दी जल्दी से सभी लोग बता दो, 1972 में किसे मिला, 1978 में कब किसे मिला और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ दोस्तों बयासी में कब मिला, ये आपको बताना है। तो जल्दी से बताओ, एक रिवीजन हो रहा है बहुत बढ़िया तरीके से। आपको बताना है उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर में किससे मिला था, जल्दी बताओ, फटाक से बताना है। प्रश्न क्रमांक आपका है 1972 में किससे मिला था, ठीक है, इसको याद रखना। 1972 में कौन बता रहा है सबसे पहले? 1972, 1972, वेरी गुड आंसर, दिनकर जी को मिला, दिनकर जी को मिला 1972 में उर्वशी रचना के लिए, उर्वशी रचना के लिए दिनकर जी को मिला, वेरी गुड। अब 1978 में किससे मिला? 1978 में अपने अज्ञेय जी को मिल गया, अज्ञेय जी को मिल गया, ठीक है, वेरी गुड आंसर। 1982 में किससे मिल गया? तो 1982 में महादेवी जी को मिल गया, यानी कि आपने पूरे पढ़े हैं।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया अध्ययन। शब्दार्थ शरीरम तावत्य काव्यम, यह परिभाषा किसने दी है? शब्दार्थ शरीरम तावत्य काव्यम, तावत्य काव्यम, ये परिभाषा किसने दी है? सभी लोग आंसर में बताएँगे। शब्दार्थ शरीरम तावत्य काव्यम, ये परिभाषा किसने दी है? और जिन भी साथियों ने दोस्तों एक बार कोर्स परचेस करके देख लो, मजा आ जाएगा पढ़ने में, चाहे एलटी ग्रेड, चाहे एलटी ग्रेड वाले हो, पीजीटी, टीजीटी वाले, यूके, एलटी कोई भी हो दोस्तों, ये आपको अगर पढ़ना है बहुत बढ़िया तरीके से शब्दार्थ शरीरम तावत्य काव्यम, ये जो परिभाषा दी है, ये परिभाषा किसने दी है? प्रश्न क्रमांक 18 में, और 18 में आपका जो आंसर सही होगा वो क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? बामन ने, आनंद वर्धन ने, मम्मट ने, या फिर भामह ने? बोले सर ऐसे शब्द बोलो, ऐसे शब्द बोलो कि शरीर में क्या आ जाए? आनंद आ जाए। ऐसे शब्द बोलो, शब्दार्थ शरीरम तावत्य काव्यम, शब्द ऐसे बोलो कि शरीर में, शरीर में आनंद आ जाए। तो ये आनंद वर्धन की होगी कि मम्मट की होगी? बोले सर शब्दार्थ ऐसे बोलो कि शरीर में आनंद आ जाए। तो शब्दार्थ शरीरम तावत्य काव्यम, शरीर में आनंद आ जाए यानी कि आनंद वर्धन। आनंद वर्धन ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं दोस्तों आनंद वर्धन, है ना। तो शब्दार्थ शरीरम आनंद वर्धन, आनंद वर्धन साहब की, है ना। हिंदी के प्रथम दैनिक समाचार पत्र का नाम बताना है। ये दैनिक समाचार पत्र, ये दैनिक समाचार पत्र, है ना, ये साप्ताहिक समाचार पत्र, इन समाचार पत्रों को अपन को पढ़ना है। अब आपको बताना है हिंदी के प्रथम दैनिक समाचार पत्र का नाम उदंत मार्तंड, बंगदूत समाचार सुधा वर्षण, या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको पता होगा कि भारत का दोस्तों प्रथम, भारत का प्रथम समाचार पत्र था कौन सा? अगस्त हिकी था, अगस्त हिकी था। लेकिन अगर हिंदी का बोला जाए, हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन था, तो आप क्या लगाओगे? बोले सर हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र पूछा है, दैनिक पूछा है। बहुत सारे लोग, लगभग लगभग 50% लोग कंफ्यूज हैं। क्या कंफ्यूज हैं? कुछ लोग ये बता रहे हैं, तो इसको आराम से पढ़ो। कैसे पढ़ना है? प्रथम दैनिक समाचार पत्र की बात जब आती है तो प्रथम दैनिक समाचार पत्र है समाचार सुधावर्षण। समाचार सुधावर्षण राजू गुप्ता, पूनम सिंह जी, ये प्रथम दैनिक समाचार पत्र है समाचार सुधावर्षण। और दोस्तों हिंदी का प्रथम समाचार पत्र है उदंत मार्तंड, लेकिन ये कैसा है? ये साप्ताहिक है। ये कैसा है? साप्ताहिक है। इसको याद रख लेना, है ना दोस्तों, इसको याद रख लेना। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए, इसको कंफ्यूज नहीं होना। ये समाचार सुधावर्षण दोस्तों उन्नीस में श्याम सुंदर सेन द्वारा ये दोस्तों प्रकाशित किया गया, इसके संपादक थे, है ना। और ये उदंत मार्तंड, ये उदंत मार्तंड दो, दोस्तों इसको याद रख लेंगे, अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ चौवन में है ये, ठीक है। ये 1826 में, 1826 में ये साप्ताहिक था, जुगल किशोर इसके संपादक थे, जुगल किशोर, है ना, ये याद रख लेना 1826। और बंगदूत पत्रिका निकली अठारह में राजा राम मोहन राय के द्वारा, तो इनको याद रख लेना है। ये दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था, तो आपको लगाना उदंत मार्तंड। हिंदी का प्रथम साप्ताहिक समाचार पत्र कौन सा है, प्रथम साप्ताहिक समाचार पत्र, तो प्रथम साप्ताहिक भी उदंत मार्तंड है। लेकिन अगर आपसे दैनिक पूछा जाए तो दैनिक में आपको समाचार सुधा वर्षण लगाना है, है ना, याद रखना इसको, याद रखना। और दोस्तों अगला क्वेश्चन आपको बता देना है, यहाँ पर, यहाँ पर अवधि को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है, अवधि को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है। ट्वेंटी का आंसर बघेली, दोनों कोसली, अवधि को, अवधि को बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा। माही जी, किरण जी सभी लोग बताएंगे, है ना। ये अवधि को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है, यहां पर आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा, है ना। ये अवधि बघेली छत्तीसगढ़ी है, आ अब छत्तीसगढ़ी, है ना, अब छत्तीसगढ़ी और अवधि बघेली को किस नाम से जाना जाता है, तो अवधि को, अवधि को, तो अवधि को नाम जाता है दोस्तों कोसली, अवधि को कोसली, अवधि को कोसली, है ना। इसको बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। बी जिन्होंने बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। ऐप डाउनलोड कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी है, और आप प्ले स्टोर में सर्च कर लेना सेल्फ स्टडी क्लासेस, जहां पर आपको दोस्तों हिन्दी साहित्य पढ़ाया नहीं, है ना दोस्तों, रटवाया जाता है, यानी कि वो रट जाएगा। वीडियो देखते रहो, ऑटोमेटिक रट जाएगा। स्नेह लीला, स्नेह लीला के रचनाकार कौन है? बोले सर, बोले सर सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी हैं, है ना। लेकिन हम विष्णु जी, विष्णु जी से स्नेह करते हैं, या विष्णु जी हमसे स्नेह करते, भगवान हमसे स्नेह करते। अपन सभी यही मानते हैं कि भगवान विष्णु क्या करते हैं, सभी से स्नेह करते हैं। सभी से स्नेह करते कि नहीं? बोले इनकी किसी से बुराई नहीं है, ये तो सभी से स्नेह करते हैं, है ना, स्नेह करते हैं। तो ये स्नेह लीला के रचनाकार विष्णुदास होंगे कि नंददास होंगे, आपको ही चयन करना है। और जब आप चयन करते हो स्नेह लीला के रचनाकार कौन है, तो आपका उत्तर हो जाता है क्या? उत्तर हो जाता है आपका विष्णुदास। क्या हो जाता है? विष्णुदास, यानी कि सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, विष्णुदास। आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस कौन सा है? आदिकालीन साहित्य का रस बताना है। ये आदिकालीन साहित्य आप लोग समझते हैं दोस्तों।
प्रश्न क्रमांक 22 में 22 में आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस कौन सा माना जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपको बताना है शांत, वीर, श्रृंगार या फिर हास्य रस। और अपन ने देखा कि सर जो आदिकालीन साहित्य की बात करते हो तो आदिकालीन साहित्य में तो वीर रस प्रधान रचनाएं लिखी गई, है ना। राजाओं के यहाँ कवियों को आश्रय प्राप्त था, उन्होंने राजाओं के यशोगान का वर्णन किया और वो जब यशोगान का वर्णन करेंगे तो वो वीर रस में ही करेंगे, है ना। वीर रस में करेंगे तो उत्तर भी आपका वीर होगा। वीर, वीर का स्थायी भाव क्या होता है? बोले सर उत्साह है। वीर का क्या होता है? उत्साह होता है, यानी आपका उत्तर भी बी नंबर बिल्कुल सही है, है ना। कौन सा मनोविश्लेषणवादी कवि है? हमेशा पूछा जाता है कौन सा कि कौन सा मनोविश्लेषणवादी कवि है। कई बार मैंने आपको बताए हैं मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार, मनोविश्लेषणवादी कहानीकार, इनको बहुत अच्छे से पढ़ना है, इनको सभी लोग याद करेंगे, ठीक है, ये सभी लोग याद रखेंगे दोस्तों। बिल्कुल ममता जी सारा साहित्य आपका कवर हो जाएगा पेड कोर्स में, है ना। कौन सा मनोविश्लेषणवादी कवि माना जाता है ये आपको चयन करना है। अज्ञेय, जैनेन्द्र, इलाचंद्र जोशी या फिर उपर्युक्त सभी, यानी कि 23 और 23 में आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। मनोविश्लेषणवाद की अगर बात करोगे बोले सर तो अज्ञेय भी माने जाते हैं, जैनेन्द्र भी माने जाते हैं, इलाचंद्र भी माने जाते हैं, यानी कि उत्तर आपका उपर्युक्त सभी। और आपको पता है कि मनोविश्लेषणवाद के जो जनक माने जाते हैं वो माने जाते हैं जैनेन्द्र कुमार, है ना। मनोविश्लेषणवाद के जो जनक माने जाते हैं दोस्तों, मनोविश्लेषणवादी उपन्यास के जो जनक माने जाते हैं वो माने जाते हैं जैनेन्द्र कुमार, याद रख लेना। और दोस्तों यहाँ पर अज्ञेय जी, जैनेन्द्र कुमार, इलाचंद्र जोशी और डॉक्टर देवराज, डॉक्टर देवराज भी ये सारे मनोविश्लेषणवादी कवि माने जाते हैं, याद रख लेना। डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। हिंदी का सबसे प्राचीन छंद कौन सा है? जब छंद की बात आती है तो छंद में हम पढ़ते हैं मात्रिक वर्णिक, मात्रिक वर्णिक, है ना, और मुक्त छंद भी होता है। मुक्त छंद अपन ने पढ़ा है कि सर मुक्त छंद जो है, मुक्त छंद, है ना। और दोस्तों यहां पर आपका जो है प्रश्न क्रमांक 24, हिंदी का सबसे प्राचीन छंद कौन सा है? हिंदी का सबसे प्राचीन छंद कौन सा माना जाता है? दोहा, बरवे, छप्पय या फिर सबैया। हिंदी का सबसे प्राचीन छंद बताना है। और जिन भी साथियों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, यार आप लोग कोर्स खरीदना, आप hindi sahitya पढ़ना चाहते हो तो आपको एक कोर्स मात्र बारह सौ रुपए में उपलब्ध है, मात्र बारह सौ। आपको पांच हजार फीस नहीं भरनी, दस हजार नहीं भरनी, और एक एक चीज आपको करवाई जाती है दोस्तों यहां पर। और उत्तर हो जाएगा क्या? दोहा सबसे प्राचीन छंद है क्या?
दोहा। दोहा है, ठीक है, ये याद रख लेना, ये नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा तार सप्तक का कवि नहीं है? कौन सा तार सप्तक का कवि नहीं है? तार सप्तक मतलब दोस्तों प्रथम तार सप्तक। बोले सर प्रयोग बाद में, प्रयोग बाद में ये तार सप्तक प्रकाशित हुआ था, है ना, प्रकाशित हुआ था। और तार सप्तक की मैंने ट्रिक बताई थी आपको, नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, नैमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आज्ञा से, है ना। तो नैमी से नैमी चंद्र जैन, मुक्त से मुक्ति बोध, प्रभा से प्रभाकर, है ना। और दोस्तों प्रभागिरी तो गिरिराज किशोर, है ना, गिरी राम की आज्ञा से, राम की आज्ञा से तो राम, है ना, ये सारे माने जाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर तार सप्तक का कवि कौन नहीं है? बोले सर नैमी चंद है, मुक्ति बोध है, अज्ञेय हैं, कौन नहीं है? रामधारी से दिनकर, है ना। तो यहाँ पर आपका सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। सी नंबर रामधारी से दिनकर बिल्कुल सही है। रामायण महानाटक 1610 के रचयिता कौन माने जाते हैं? रामायण महानाटक 1610 ये कई बार पूछा गया दोस्तों। रामायण महानाटक 1610 के रचयिता कौन माने जाते हैं? दोस्तों ज्योतिरीश्वर ठाकुर ने वर्ण रत्नाकर करके एक रचना लिखी है, वर्ण रत्नाकर। नाभादास की भक्तमाल एक रचना है, है ना। और दोस्तों उक्ति व्यक्ति प्रकरण इन दामोदर पंडित की है। और प्राणचंद चौहान की एक रचना है, कौन सी? रामायण महानाटक। प्राणचंद चौहान राम काव्य धारा से संबंधित हैं, ऐसा भी क्वेश्चन कई बार आ गया है, ठीक है। राम काव्य धारा, राम काव्य धारा से संबंधित हैं, है ना। तो प्राणचंद चौहान और दामोदर कवि, ज्योतिरीश्वर ठाकुर, नाभादास, इनके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना है। दूसरे तार सप्तक की ट्रिक है, हरि भवानी शकुन करे शेर नरे रघु धर्म करे, हरि भवानी शकुन करे शेर नरे रघु धर्म करे। ये दूसरे तार सप्तक की ट्रिक आपको याद करनी एक बार, है ना। कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा? ये क्वेश्चन कंफ्यूज नहीं होना, कंफ्यूज नहीं होना है। कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा और पंचमेल खिचड़ी किसने कहा? बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। हेमचंद्र जी, है ना, हेम इंग्लिश जी, कबीर की भाषा को साधुक्कड़ी किसने कहा? कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा? अब एक चीज बताना, बोले सर पंचमेल खिचड़ी जब बनेगी, पंचमेल खिचड़ी बनेगी तो सुंदर बनेगी कि नहीं बनेगी? बोले सर पंचमेल खिचड़ी तो इतनी सुंदर बनेगी कैयक के तो जीभ में पानी आ गया होगा। बोले सर खिचड़ी का नाम मत लो, है ना। तो साधुक्कड़ी जो कहा है, साधुक्कड़ी जो कहा है वो किसने कहा है, जल्दी से बताना है। और यहां पर आपका उत्तर होगा रामचंद्र शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल। और दोस्तों पंचमेल खिचड़ी कहा है किसने? श्याम सुंदर दास ने। श्याम सुंदर ने कहा है पंचमेल खिचड़ी, क्योंकि पंचमेल खिचड़ी, पंचमेल पंचमेल खिचड़ी तो सुंदर बनेगी, इसलिए श्याम सुंदर दास साधुक्कड़ी, साधुक्कड़ी कहा रामचंद्र शुक्ल ने। भूलना नहीं है कि कई बार पूछे जाते हैं कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा, ये भी पूछा गया। 28 का आंसर, तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंचमेल खिचड़ी। और सीता देवी जी जब पंचमेल खिचड़ी बनेगी तो बोले सर सुंदर ही बनेगी, सुंदर बनेगी, है ना। कैसी बनेगी? सुंदर बनेगी। वाणी का डिक्टेटर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा, बिल्कुल सही है, वाणी का डिक्टेटर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसलिए कहा, कैसे कहा? बोले सर कबीर तो वाणी के डिक्टेटर हैं, मैं एक बार नहीं हजार बार बोल सकता हूं। कितने बार? हजार बार बोल सकता हूं कि वाणी के डिक्टेटर हैं, और हजार बार बोलोगे तो हजारी प्रसाद द्विवेदी बोलेंगे। और कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी कौन बोलेगा? तो बोले सर पंचमेल खिचड़ी तो सुंदर होती है, तो श्याम सुंदर बोलेंगे, बाबू श्याम सुंदर दास, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन द्विवेदी युग का कवि नहीं है? द्विवेदी युग की जब बात होती है दोस्तों तो हम पढ़ते हैं कि सर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ से लेकर के उन्नीस सौ से लेकर के 1920 का काल क्या कहलाता है? 1900 से लेकर के 1920 का काल क्या कहलाता है आपको पता होगा। और आपको जब पता है कि 1900 से लेकर के 1920 का जो काल है ये काल कहलाता है द्विवेदी युग, है ना। द्विवेदी युग सभी लोगों को पता है, पता है कि नहीं पता? पता है द्विवेदी युग। और द्विवेदी युग का प्रारंभ होता है सरस्वती पत्रिका के प्रकाशन से। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन होता है दोस्तों 1900 ईस्वी में, है ना। आपने देखा होगा कि सर सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन हुआ और सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन भारतेंदु युग का अंत और द्विवेदी युग का प्रारंभ माना जाता है। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन हुआ था दोस्तों कहां से? प्रयाग से, आपको पता होगा प्रयाग से इसका प्रकाशन हुआ और इसके संस्थापक थे चिंतामणि घोष, चिंतामणि घोष। और प्रथम संपादक इसके बने थे कौन? श्याम सुंदर दास प्रथम संपादक थे। और 1903 से लेकर के 1920 में 20 तक महावीर प्रसाद द्विवेदी इसके संपादक बने रहे, है ना। और कौन द्विवेदी युग का कवि नहीं है? तो यहां पर अपन ने पढ़ लिया कि सर वियोगी हरि हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं, रामनरेश त्रिपाठी हैं, लेकिन अंबिका दत्त व्यास ये भारतेंदु युग के कवि हैं। यानी आपका उत्तर हो जाएगा सी नंबर, सी आपका बिल्कुल सही है, वेरी गुड आंसर। अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध की प्रथम रचना कौन सी मानी जाती है? प्रथम रचना बताना है, कृष्ण शतक है, रस कलश है, प्रिय प्रवास है या फिर वैदेही वनवास है, ये बताना है। दोस्तों आपको पता है अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध का ये रीति ग्रंथ माना जाता है, लक्षण ग्रंथ माना जाता है, रस कलश, ये भी याद रखेंगे। वैदेही वनवास इनका प्रबंध काव्य है, वैदेही वनवास, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। प्रिय प्रवास इनका दोस्तों एक महाकाव्य है, प्रिय प्रवास खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की प्रथम रचना कौन सी है, तो प्रथम रचना इनकी दोस्तों कृष्ण शतक है और ये ब्रज भाषा में लिखी गई। कौन सी भाषा में लिखी गई? ब्रज भाषा में लिखी गई। कौन सी? कृष्ण शतक। प्रिय प्रवास, है ना, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की प्रिय कृष्ण शतक प्रथम रचना मानी जाती है, है ना। द्वितीय रचना इनकी रस कलश है, वैदेही वनवास, प्रिय प्रवास और पारिजात इनके प्रबंध काव्य हैं। याद रख लेना दोस्तों, अयोध्या से हैं उपाध्याय हरिऔध, इन्हें कवि सम्राट कहा जाता है। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि कवि सम्राट किसे कहा जाता है, तो अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध को कहा जाता है कवि सम्राट। इनको भी अपन को याद रखना है ना। और प्रिय प्रवास ये अभी H P L T, H P L T, H P L T में पूछा गया था, है ना, कि खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है, तो ये प्रिय प्रवास है अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध का, है ना। वैदेही वनवास की इनकी रचना है, इनको भी याद रखना है। अगला है आनंद अरुणोदय किसकी रचना है? आनंद अरुणोदय, आनंद अरुणोदय, आनंद अरुणोदय। अगर आपसे कोई प्रेम के दो शब्द बोल दे तो आपको क्या आ जाएगा? आनंद आएगा कि आपको बुरा लग जाएगा? प्रेम के दो शब्द, है ना, प्रेम के दो शब्द अगर बोल दिए, प्रेम के दो शब्द अगर बोल दिए तो आपको क्या आ जाएगा? क्या आ जाएगा? जल्दी से बताओ। प्रेम के अगर दो शब्द बोल दिए तो आपको क्या आ जाएगा? जगमोहन से है आनंद आ जाएगा, है ना। प्रेम के अगर दो शब्द बोल दिए तो आपको दोस्तों आनंद आ जाएगा। क्या आ जाएगा? आनंद, यानी कि आनंद, यानी कि दोस्तों आपका उत्तर होगा प्रेमघन। प्रेमघन यानी कि दोस्तों ये सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सी नंबर जिन्होंने चयन किया है, आनंद अरुणोदय किसकी रचना है, तो ये बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन की है। किसकी है? बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। ये भारतेंदु मंडल के कवि माने जाते हैं, भारतेंदु मंडल के कवि हैं, भारतेंदु युग के बहुत ही प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, है ना। प्रेमघन के बारे में याद रख लेना। भारतेंदु की कविता की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? भारतेंदु जी का जन्म आपने पढ़ा होगा दोस्तों कि सर भारतेंदु जी का जन्म हुआ 1850 में, 1885 में इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है, भारतेंदु जी की। और दोस्तों ब्रज और खड़ी बोली आपको पता है, है ना, नए जमाने की मुकरी, एक क्वेश्चन अभी आया एचपी में और उसका, है ना, क्या हुआ, गलत हो गया, वो जो आंसर शीट में गलत उत्तर आया तो उसमें गलत उत्तर भर के देना है। बहुत सारे बच्चों ने बोला है कि सर ये नए जमाने की मुकरी जो है ये किसकी रचना है, इसके लेखक कौन है? नए जमाने की मुकरी, नए जमाने की मुकरी, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक भारतेंदु है, जबकि उन्होंने क्या दे दिया आंसर शीट में? प्रताप नारायण मिश्र। क्या दे दिया? प्रताप नारायण मिश्र। नई जमाने की मुकरी लिखने वाले लेखक हैं भारतेंदु जी, है ना। और भारतेंदु जी कविता की सबसे बड़ी विशेषता है कि ब्रज और खड़ी बोली दोनों में काव्य रचना, प्राचीन और नवीन का समन्वय, व्यंग्य द्वारा अंग्रेजी शासन की निंदा या फिर सांप्रदायिक कट्टरता का भाव। तो प्रश्न क्रमांक 32 का आंसर आपको चयन करने के लिए बोला, तब आपका उत्तर होगा व्यंग्य द्वारा अंग्रेजी शासन की निंदा। ये सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है।
ठीक है, बाकी विशेषताएं तो बहुत हैं। यहां पर दोस्तों ये खड़ी बोली में काव्य रचना भारतेंदु युग में नहीं हुई, याद रख लेना। खड़ी बोली मात्र गद्य तक सीमित रही, है ना, पद्य में ब्रज भाषा ही उपयोग होती रही, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और ब्रज प्राचीन नवीन का समन्वय सांप्रदायिक कट्टरता ये नहीं रही, व्यंग द्वारा अंग्रेजी शासन की निंदा की गई, यानी कि आपका जो सी नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। सी जिन्होंने बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है 32 का। नए जमाने की मुकरी लिखने वाले जो हैं वो कौन है, तो वो भारतेंदु हरिश्चंद्र है, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, इनको याद रखेंगे। भारतेंदु की कविता की सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है व्यंग्य द्वारा अंग्रेजी शासन की निंदा, याद रखना। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि भारतेंदु युग की भाषा क्या थी, काव्य की भाषा क्या थी, तो काव्य की भाषा थी, काव्य की भाषा थी दोस्तों, है ना, काव्य की भाषा थी कौन सी, ब्रज। और दोस्तों जो गद्य की भाषा थी वो खड़ी बोली थी, इसको भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। अब यहां पर आते हैं, कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? मन का, हृदय का, बुद्धि का, या इनमें से कोई नहीं, है ना, जल्दी से बताना है। कामायनी में दोस्तों पंद्रह सर्ग हैं, कितने सर्ग हैं? पंद्रह सर्ग हैं। कामायनी में पंद्रह सर्ग हैं। 1935 ये रचना काल है। ये जयशंकर प्रसाद की अंतिम रचना है कामायनी, अंतिम रचना है कामायनी, और ये महाकाव्य है कामायनी, है ना। और दोस्तों एक इसका बाहर बाहरी ढांचा कामना नाटक के दोस्तों समान है कामायनी का, पंद्रह सर्ग हैं, है ना। तो ये 1935 इसका रचना काल है। और कामायनी में श्रद्धा, बोले सर हम हृदय से श्रद्धा रखते हैं, है ना, हृदय से अगर कामना मांगोगे, हृदय से श्रद्धा रखोगे, हृदय से श्रद्धा रखोगे तो कामना आपकी पूर्ण हो जाएगी। हृदय से श्रद्धा रखना है भगवान के ऊपर तो आपकी कामना पूर्ण हो जाएगी। तो कामना का एक सर्ग है श्रद्धा, और श्रद्धा हृदय का प्रतीक है, हृदय, तो हृदय से श्रद्धा करना है अपन को, ठीक है। हिंदी में स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता कौन माने जाते हैं? स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता बताना है श्रीधर पाठक, श्रीधर पाठक, रामनरेश त्रिपाठी, निराला या फिर प्रसाद, यानी कि 33 का आंसर आपको बताना है। 33 हिंदी में स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता कौन माने जाते हैं? ये मैं आपको बहुत अच्छे से याद करवाऊंगा। ये 15 सर्ग आपको 2 मिनट लगेंगे कामायनी के, मैंने बहुत बढ़िया तरीके से छायावाद के बनाए हैं, है ना। तो आपको पेड क्लास वालों को ये पूरे नोट्स वो मिलने वाले हैं, पूरे वीडियो मिलेंगे। और ये आपको चिंता, श्रद्धा, है ना, आनंद, ये सारे ईड़ा जो भी हैं इनके सर्ग को बहुत अच्छे से आप एक बार में पढ़ेंगे, याद हो जाएगा, है ना, पूरे सर्ग याद हो जाएंगे। और दोस्तों कामायनी के बारे में याद रख लेना, है ना, ये जयशंकर प्रसाद की श्रेष्ठ रचना कई बार पूछी गई।
अब आपको बताना है स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता कौन माने जाते हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर होगा दोस्तों कौन सा? निराला जी। निराला जी स्वच्छंदतावाद, स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं कौन? श्रीधर पाठक। स्वच्छंदतावाद के श्रीधर, स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक श्रीधर पाठक, लेकिन स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता निराला। स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता सुधा निधि जी। यहां पर क्या नहीं होना, कंफ्यूज नहीं होना। यहां पर ये श्रीधर पाठक रखा तो आपने स्वच्छंदतावाद को कवर कर लिया, ये स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हैं, लेकिन स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोक्ता तो निराला ही है, निराला ही है, यानी कि बी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा Sanjay ji, B number Nirala. Next आपको बताना है छायावादी काव्य का रुद्र किसे कहा जाता है? छायावादी काव्य का रुद्र किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा, प्रसाद, पंत या फिर निराला को किसे कहा जाता है? बहुत बढ़िया प्रश्न है। छायावादी काव्य का रुद्र किसे कहा जाता है? सभी को आंसर बताना है प्रश्न क्रमांक 34 का। सभी लोग सेल्फ स्टडी क्लासेस, सभी लोग self study classes app download कर लेना, जहां पर आपको पेड कोर्स रखा है मात्र hindi sahitya का दोस्तों बारह सौ रुपए में। कितने रुपए में? मात्र बारह सौ रुपए में। अब इतना छोटा लक्ष्य आप तक रखा गया है, इतने कम पीरियड में, इतने कम राशि में आपके लिए दोस्तों उपलब्ध करवाया, ताकि आप लोग यहां बहाना भटकें और सही मटेरियल आपको मिले, सही प्राइस में मिले, कम प्राइस में मिले, सभी लोगों की पहुंच तक ये कोर्स पहुंचना चाहिए, उनको क्रमबद्ध अध्ययन मिले, इसलिए इसकी प्राइस बारह सौ रखी, नहीं तो इसकी प्राइस कितनी पांच हजार और छह हजार भी कम थी दोस्तों, है ना। आपके लिए ये बारह सौ प्राइस रखी है ताकि आप लोग बिल्कुल अच्छे से खरीद सकें और अच्छे से पढ़ाई सभी लोग कर सकें। तो छायावाद का रुद्र कहा जाता है किसे? निराला को, है ना। छायावाद का रुद्र कहा जाता है निराला, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। लोकायतन किस प्रकार की रचना है? लोकायतन ये महात्मा गांधी पर, महात्मा गांधी पर लिखा गया महाकाव्य है दोस्तों। किस पर लिखा गया? महात्मा गांधी पर लिखा गया महाकाव्य है लोकायतन। और लोकायतन बताना है किस प्रकार की ये रचना है। जल्दी से, पहले ही मैंने आपको बता दी है, पंत जी की ये रचना है, पंत जी का महाकाव्य है लोकायतन, है ना। अपन ने पढ़ा है कि नंद दुलारे वाजपेयी ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने पंत को, नंद दुलारे वाजपेयी ने पंत को क्या माना? पंत को माना दोस्तों छायावाद का प्रवर्तक किसने? नंद दुलारे वाजपेयी ने, है ना। और पंत को तो आप जानते हो ये प्रगतिवाद के भी प्रवर्तक कहलाते हैं, ठीक है, प्रगतिवाद के प्रवर्तक भी कहलाते हैं। लोकायतन किस प्रकार की रचना है? तो ये प्रबंध काव्य है, प्रबंध काव्य है। ये क्या है? प्रबंध काव्य में भी ये क्या है? महाकाव्य है। प्रबंध काव्य में भी महाकाव्य है, ये आपने देखा, यानी कि सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, इसको याद रखेंगे। फिर है आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने छायावाद का जनक किसे माना है? नंद दुलारे वाजपेयी ने छायावाद का जनक किसे माना है, ये आपको बताना है। सभी लोग दोस्तों क्या कर दें, सभी लोग लाइक जरूर कर दें, है ना। और जो भी साथी अभी तक ऐप से नहीं जुड़े हैं वो ऐप से जुड़ जाएं, ऐप से सभी को जुड़ना है, है ना। ऐप आपको self study classes play store से डाउनलोड कर लेना है। और दोस्तों हाँ, सोवियत लैंड पुरस्कार भी इसे मिला है, है ना, लोकायतन के लिए। और आचार्य नंददुलारे वाजपेयी ने छायावाद का जनक किसे माना है, तो आपको लगाना है। यहां पर देखो सुमित्रा नंदन पंत को माना है ना। ईला चंद्र जोशी, ईला चंद्र जोशी ने किसे माना? जयशंकर प्रसाद को। जयशंकर प्रसाद का उपनाम क्या है? उपनाम इनका है कलाधर। क्या उपनाम इनका? कलाधर और झारखंडी, है ना। ये झारखंडी भी इनका उपनाम है, झारखंडी भी इन्हें कहा जाता है जयशंकर प्रसाद को, झारखंडी और कलाधर। निराला जी, निराला जी क्रांतिकारी कवि। मुकुटधर पांडे को आचार्य शुक्ल ने छायावाद का प्रवर्तक माना, है ना। लेकिन नॉर्मली अगर आपसे पूछा जाए कि छायावाद के प्रवर्तक कौन है, तो आप लगाओगे जयशंकर प्रसाद। क्या लगाओगे? जयशंकर प्रसाद लगाओगे, ठीक है। तो यहां पर बी, यहां पर आपका B D number Sumitra Nandan Pant को छायावाद का प्रवर्तक माना नंद दुलारे वाजपेयी ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने, यानी डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है? लाइक करना है, ठीक है, वेरी गुड। तो यशरत्ती जी और अनित कुमार जी, माही जी, राजकुमार जी, यहां पर अपन ने 36 प्रश्नों के माध्यम से लगभग 100 प्रश्नों को कवर कर लिया हिंदी साहित्य के, है ना। 36 प्रश्नों के माध्यम से 100 प्रश्नों को कवर किया। कैसी लगी ये क्लास? फटाफट से रिवीजन अपना हुआ, फटाफट से पढ़ते गए, है ना। और जिन भी साथियों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया है, self study classes app download कर लें। और जिन भी साथियों ने दोस्तों, जिन भी साथियों ने कोर्स परचेस नहीं किया है वो कोर्स परचेस कर लें, इससे भी बेहतर आपको पढ़ने को मिलेगा। ट्रिक मिलेगी, ट्रिक में मिलेगी, ट्रिक भी मिलेगी, विस्तृत अध्ययन भी मिलेगा, टेस्ट भी मिलेगा, सारी चीजें मिलेगी। तो एक टारगेट रखा गया है कि 30 तारीख तक सारे लोग इस कोर्स को ज्वाइन कर लेंगे। इस कोर्स को, जिस कोर्स की प्राइस सबसे कम रखी गई है, सबसे कम रखी गई है। ये कोर्स आपको पांच हजार दस हजार में भी नहीं मिलने वाला, फिर भी आप लोगों के लिए कि आप लोग कहीं भी भटके ना, कहीं आपको पांच हजार दस हजार ना देना पड़े, है ना, आपकी पहुंच से ये कोर्स बाहर ना हो, इसलिए सबसे कम, सबसे कम प्राइस में इसका मात्र 1200 रखा है, ठीक है। और मास्टर कैडर वालों के लिए विशेष विशेष शुभकामना है, वो इसी तरह चार पांच दिन रिवीजन करें और बढ़िया तरीके से एग्जाम देकर के आए, है ना। और वीडियो को सभी लोग लाइक करेंगे दोस्तों, ठीक है। और कोर्स को ज्वाइन ज़रूर कर लें, जितने भी साथी ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन करें, ठीक है, और पढ़ते रहें दोस्तों। वीडियो को लाइक करना है, है ना, टाइम बिल्कुल भी पता नहीं चलता, अप, अपनी क्लास ही ऐसी मजेदार होती है दोस्तों कि क्या नहीं चलता, पता नहीं चलता कब टाइम निकल गया आपका एक घंटा। ममता जी, है ना, और सुमन जी, रेणु जी, पूनम जी, बिट्टू जी, सुषमा जी, संजय जी, रोमा जी, ठीक है। हाँ, तो सभी लोग लाइक कर दें एक बार, और जिन भी साथियों ने नहीं किया है वो जरूर कर ले। मैं बार बार आप लोगों के लिए बोल रहा हूं, है ना। डेमो सभी लोगों ने देखा है, डेमो देख लें और बढ़िया तरीके से पढ़ें, है ना, क्योंकि ये जो कोर्स है साथियों बहुत बढ़िया आप लोगों तक ऐसा पहुंचाया गया है, है ना, कि आप लोग, ठीक है, सभी लोग याद रख लेना है। पुष्टि मार्ग में, पुष्टि मार्ग में विट्ठलनाथ नहीं, पुष्टि मार्ग में वल्लभाचार्य ही लिखना है। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक वल्लभाचार्य ही आपको लिखना है। अगर वल्लभाचार्य ऑप्शन में ना हो तब आप लगा के आना, बाकी पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक वल्लभाचार्य हैं, अष्ट छाप के प्रवर्तक विट्ठलनाथ हैं, याद रख लेना, ठीक है। इसको सभी को याद रखना है। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन है? पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक वल्लभाचार्य, है ना। और दोस्तों पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक माने जाते वल्लभाचार्य, अष्ट छाप के प्रवर्तक माने जाते विट्ठलनाथ, ठीक है। तो अर्शदीप जी, रीनू, अरविंद कुमार मित्तल जी, ठीक है, है ना, और बिट्टू जी, और अर्शदीप जी, आरती जी, संजय जी, गॉड किंग, रीनू, माही जी, वीरेंद्र, सोनू जी, रश्मि जी, है ना, राजेंद्र, पूनम, संधू जी, वंदना सिंह जी, है ना। एलटी का भी आपका आने वाला है दोस्तों, एलटी वाले, एलटी वाले भी रेडी रहें। सोनू जी, सुनील, है ना, योगेंद्र जी, ममता जी। तो ये जो क्लास आपका जो पैड वाला क्लास है आपकी एलटी में भी काम आएगा, आपके नेट में भी काम आएगा, आपके पीजीटी टीजीटी में भी काम आएगा, यानी कि hindi sahitya से संबंधित जो भी परीक्षाएं होंगी उस सभी में काम आने वाला ये हिन्दी साहित्य का जो कोर्स अपन ने लॉन्च किया है, ये कोर्स की वैलिडिटी कोर्स लॉन्च के एक साल है, है ना, कोर्स लॉन्च के एक साल है ये कोर्स की वैलिडिटी। दीपिका शर्मा जी, आयशा जी, सचिन जी, और अगर आप पढ़ना चाहते हैं मस्ती में, है ना, अपने जितने भी स्टूडेंट हैं बढ़िया पढ़ते हैं, मस्ती से पढ़ते हैं, है ना, और लास्ट में यही बोलते हैं कि सर पांच परसेंट याद हो गया, है ना, बस पांच परसेंट याद हो जाए इतना बहुत है, ज्यादा नहीं करना अपन को, कितना करना, पांच परसेंट, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, इसी प्रकार से बने रहें नौ बजे, और नौ बजे क्लास स्टार्ट होती है रोज, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए सभी को धन्यवाद दोस्तों, है ना। हम तो जाते अपने गांव, सबको राम राम राम, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना साथियों। जय हिंद।